बच्चों यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, निम्नांकित में यानी कौन एक सुमेलित नहीं है, ठीक है। प्रैक्टिस सेट नंबर वन है, वेरी इंपॉर्टेंट है, आपके अक्टूबर में इसका एग्जाम है। सो फ्रेंड यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी यानी राणा प्रताप सागर मध्य प्रदेश, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर वन का, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने वर्षा जल संग्रहण प्रणाली को अनिवार्य कर दिया, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके पेट एग्जाम के लिए। सो फ्रेंड यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन यानी तमिलनाडु। क्वेश्चन नंबर टू का यहाँ पे ऑप्शन है करेक्ट आंसर है, ठीक है। कितने क्वेश्चन आपके सही हुए आप कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, भारत में सर्वप्रथम खनिज तेल का कुआं खोदा गया। क्वेश्चन नंबर थ्री, इसके अलावा किसी को आंसर मालूम होगा तो कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी यानी गुजरात में। क्वेश्चन नंबर थ्री का यहाँ पे ऑप्शन बी देखिए करेक्ट आंसर है, ओके। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं, देखिए यहाँ पे नहीं शब्द लगा है, बी केयरफुल, क्वेश्चन का आंसर दीजिए। तो बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी यानी पिपरी कीटनाशक दवाएं, ये ऑप्शन मैच नहीं कर रहा है, फोर का ऑप्शन डी यहाँ पे सही है। चलिए अगला क्वेश्चन है, निर्वाचन आयुक्त हटाया जा सकता है। तो बच्चों इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी, मुख्य निर्वाचन आयुक्त के परामर्श पर राष्ट्रपति के द्वारा ये हटाया जा सकता है, ठीक है। तो ऑप्शन सी यहाँ बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, मीथेन गैस उत्पादन करने वाला क्षेत्र। तो बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी यानी धान का खेत। देखिए फटाफट क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ पे सही है। चलिए अगला क्वेश्चन है, उत्तर दक्षिण तथा पूर्व पश्चिम गलियारे मिलते हैं। तो बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन यानी झांसी राइट ऑप्शन होगा। क्वेश्चन नंबर सेवन का यहाँ पे ऑप्शन है देखिए करेक्ट आंसर है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, पायरोमीटर निम्नांकित के नापने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। तो राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी उच्च तापमान। क्वेश्चन नंबर एट का यहाँ पे ऑप्शन सी देखिए करेक्ट आंसर है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन डी के सर्जन में निम्न में से कौन पाया जाता है? तो बच्चों राइट ऑप्शन होगा option B folic, sorry option D यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। कैल्सीफ्रोल राइट ऑप्शन होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन का यहाँ पे ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है।
चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? देखिए यहाँ नहीं शब्द लगा है, तो बच्चों राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी सिस्मोग्राफ पृष्ठ तल की वक्रता, ठीक है, इससे भूकंप नापते हैं, ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं? देखिए यहाँ पे नहीं शब्द लगा है, तो बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी इगारका चीन, ये मैच नहीं कर रहा है, ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर ग्यारह का, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, रेडियो एक्टिवता को मापा जाता है। तो बच्चों यहाँ पे क्वेश्चन नंबर बारह का राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन यानी गाइगर मूलर काउंटर द्वारा, ठीक है। तो ऑप्शन है यहाँ पे देखिए करेक्ट आंसर हो रहा है, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके पेट एग्जाम के लिए। चलिए अगला प्रश्न है, मानव द्वारा सर्वप्रथम प्रयुक्त अनाज था। So very important practice set. So right option है ऑप्शन सी यानी जौ। चलिए अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा तट कोची बंदरगाह से संबंधित है? तो बच्चों राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन यानी मालाबार तट राइट ऑप्शन होगा क्वेश्चन नंबर चौदह का, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, मूल अधिकारों से असंगत या उनकी अल्पीकरण करने वाली विधियों को किस अनुच्छेद के अंतर्गत शून्य घोषित किया जाता है? तो बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी अनुच्छेद तेरह, ठीक, ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। चलिए अगला प्रश्न है, आर्यों को एक जात कहने वाला यूरोपियन कौन था? तो बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा option C Max Muller right option होगा। क्वेश्चन नंबर सोलह के यहाँ पे ऑप्शन सी देखिए करेक्ट आंसर है, ओके। चलिए अगला प्रश्न है, राजकीय नीति निदेशक तत्व के पीछे बाध्यकारी बल है। तो बच्चों राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए यानी लोकमत। क्वेश्चन नंबर सत्रह का यहाँ पे ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है, ओके। चलिए अगला प्रश्न है, शरीर में आयरन की कमी से होता है। तो बच्चों राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी यानी अरक्ता राइट ऑप्शन होगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह का यहाँ पे ऑप्शन बी देखिए करेक्ट आंसर है, ठीक है। सो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रिपीट करते हुए चलिएगा। चलिए अगला प्रश्न है, किसने कहा भारत एक अर्धसंघात्मक राज्य है? तो बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी केसी हुयर ने, ठीक है। ये सारे इंपॉर्टेंट है आपके पेट एग्जाम के लिए। चलिए अगला प्रश्न है, खजुराहो मंदिर का निर्माण किसने किया था? देखिए पीसीएस एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है। सो राइट ऑप्शन होगा option C Chandel Rajput. Question number बीस का यहाँ पे ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है, ओके।
चलिए अगला प्रश्न है, स्वतंत्रता के बाद भारतवर्ष में अब तक कितनी बार वित्तीय आपात की घोषणा की गई? चलिए इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में दीजिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का राइट ऑप्शन बताना है कमेंट बॉक्स में, ओके। चलिए अगला प्रश्न है, सूफी संतों का मिलान सिलसिलों के साथ करें जिनसे वे संबंधित थे, ठीक है। सूफी संत और सिलसिले, निजामुद्दीन औलिया कादरी, बहाउद्दीन जकरिया सुहरावर्दी, मियाँ Mir Chishtiya, Ahmad Sirhindi Naqshbandi. So very important question है, यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर बाईस का यहाँ पे ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है, ठीक है। चलिए एक बार आप लोग भी इसको कर लीजिएगा सॉल्व। चलिए अगला प्रश्न है, भगवान बुद्ध ने प्राण कहाँ त्यागे? क्वेश्चन नंबर तेईस, सो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखिए बच्चों इसका राइट ऑप्शन होगा option C Kushinagar, very important है। चलिए अगला प्रश्न है, किस मुगल शासक की सेवा में सर्वाधिक हिंदू पदाधिकारी थे? तो बच्चों इसका राइट ऑप्शन होगा option D Aurangzeb, right option होगा ऑप्शन डी। चलिए अगला प्रश्न है, किसी वस्तु की पूर्ति प्रत्यक्ष रूप से निर्भर नहीं करती। तो बच्चों इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी यानी उत्पादन की प्रौद्योगिकी पर, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, संविधान बनाते समय निम्नलिखित में से कौन सा आदर्श प्रस्तावना में शामिल नहीं किया गया था? तो बच्चों इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी समाजवादी, ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। चलिए क्वेश्चन नंबर सत्ताईस वेरी इंपॉर्टेंट है, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो बच्चों इसका राइट ऑप्शन होगा option D Dholavira B K Thapar, option D यहाँ पे करेक्ट आंसर है, ओके। चलिए अगला प्रश्न है, हड़प्पा संस्कृत के स्थल एवं उनकी स्थिति संबंधी निम्नलिखित युग्मों में से कौन एक सुमेलित नहीं है? तो बच्चों इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी राखीगढ़ी राजस्थान। चलिए अगला प्रश्न है, निम्नांकित में किसका सुमेल नहीं है? तो बच्चों इसका राइट ऑप्शन होगा option C Kalibangan Haryana, option C यहाँ पे करेक्ट आंसर है। चलिए अगला प्रश्न है, सूची वन एवं सूची टू, देखिए यहाँ पे ये मैच करना, ठीक है। सो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। इस टाइप के क्वेश्चन आपके दो से तीन क्वेश्चन जो है एग्जाम में पूछे जाएंगे, ठीक है, तैयारी करके चलिएगा।
सो फ्रेंड इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए। ठीक, क्वेश्चन नंबर ऋग्वेद स्रोत एवं प्रार्थनाएं हैं, बी में स्रोत एवं कर्मकांड है, सी में संगीत में स्रोत है, अथर्ववेद में तंत्र मंत्र एवं वशीकरण। ठीक है, तो इस तरह से इसका मैचिंग होगा। चलिए अगला प्रश्न है, स्मार्ट मनी शब्द का प्रयोग होता है। तो प्यारे बच्चों इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी यानी क्रेडिट कार्ड से। सो ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो रहा है। आप लोग को क्या लगता है इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? चलिए कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना फटाफट। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा वाणिज्यिक बैंक। तो बच्चों इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी यानी भारतीय state bank SBI. Very important है, ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ इक्यानवे की नई आर्थिक नीति में अपनाई गई मुख्य रणनीति थी। तो बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। देखिए निजीकरण, उदारीकरण एवं वैश्वीकरण। ठीक है, उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद हमारे देश को एक नई दिशा मिली थी, सो वेरी इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में न्यायालय में कौन परिवर्तनीय नहीं है? तो बच्चों इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी मूल अधिकार परिवर्तनीय है। ठीक है, सॉरी फ्रेंड यहाँ पे ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के चुनाव में संबंधित विवादों का निर्णय करता है, कौन करेगा? तो बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी उच्चतम न्यायालय। ऑप्शन सी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, सो वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, देखिए इसका मिलान करना है। तो बच्चों इसका जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी होगा। ठीक है, ध्यान रखिएगा, अपने हिसाब से इसको सॉल्व कर लेना। यहाँ पे ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूची वन एवं सूची टू। यहाँ पे देखिए वैदिक नदियां हैं और उसके आधुनिक नाम है। सो वेरी इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन। तो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी ठीक है, ए का यहाँ पे बी सही होगा, बी का यहाँ पे तीसरा है यानी रावी, सी का आपका पहला यानी गंडक और डी का फोर। इस तरह से इसका मैचिंग किया जाएगा। ठीक है, ये आर ओ एग्जाम में पूछा गया था, रिपीट होगा हंड्रेड परसेंट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्लाई ऐश वातावरणीय प्रदूषण है जो इसके द्वारा उत्पन्न होता है। फ्लाई ऐश मतलब, तो प्यारे बच्चों इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन यानी thermal power. So very important है, ऑप्शन है यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुस्तक मिडनाइट्स चिल्ड्रेंस किसने लिखी? तो बच्चों यहाँ पे option C Salman Rushdie right option होगा। चलिए right option Salman Rushdie. So next question है, भारतीय संविधान के किस भाग में भारत को कल्याणकारी राज्य के रूप में स्थापित करने की बात कही गई? देखिए इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। सो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत। ठीक है, डीपीएसपी में ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। आप क्वेश्चन नोट भी कर सकते हैं, फटाफट कर लीजिए सॉल्व। चलिए अगला प्रश्न है, गरीबी उन्मूलन का नारा किस पंचवर्षीय योजना में दिया गया था? तो प्यारे बच्चों इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी यानी पंचम पंचवर्षीय, पांचवी पंचवर्षीय योजना में। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 42। तो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी। देखिए इसका सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। ठीक है, ए का चौथा यहाँ पे है, बी का तीसरा मिल्खा सिंह खेल से, हुमागीर जहांगीर बाबा विज्ञान से। ठीक है, तो ये आपका सुमेलित है क्वेश्चन नंबर ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, कोंकण तट कहाँ से कहाँ तक विस्तृत यानी फैला हुआ है? तो बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन यानी गोवा से दमन। ऑप्शन है यहाँ पे देखिए करेक्ट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन है, मोबाइल फोनों में प्रयुक्त सी डी एम ए प्रौद्योगिकी है। तो बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा option C code division multiple access. Option C यहाँ पे करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए यहाँ पे व्यक्ति, यहाँ पे लेखक। चलिए इसका आंसर चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सीटीबीटी का पूरा रूप, तो बच्चों इसका राइट ऑप्शन होगा option C comprehensive test ban treaty. Option C यहाँ पे करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, गाय और भैंस के थनों से दुग्ध उतारने के लिए किस हार्मोन की सुई लगाई जाती है? तो बच्चों यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा option B oxytocin. Option B यहाँ पे देखिए करेक्ट आंसर है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, डब्ल्यूबीसी का बनना तथा आरबीसी का विनाश होता है। तो प्यारे बच्चों इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी यानी प्लीहा में। 48 का यहाँ पे ऑप्शन बी देखिए करेक्ट आंसर है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित युग्मों में कौन सा सुमेलित नहीं है, मैच नहीं खा रहा है? तो बच्चों यहाँ पे ऑप्शन सी यानी विटामिन के बांध्यापन, ऑप्शन सी यहाँ पे सही नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृषि लागत एवं मूल आयोग की स्थापना हुई थी। देखिए आपके पीसीएस एग्जाम में पूछा गया, ठीक है। तो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी 1985। सो वेरी इंपॉर्टेंट है डेट, याद रखिएगा। देखिए ये थे आपके पेट एग्जाम के प्रैक्टिस सेट नंबर वन, ठीक है। इसकी लाइव क्लास भी कंटिन्यू चलेगी, सो वेरी इंपॉर्टेंट है। हम प्रैक्टिस सेट आपको देंगे, आपको कहीं से भी किताब खरीदने की ज़रूरत नहीं होगी, ठीक है। तो यहाँ पे 96 परसेंटाइल लाना वेरी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस बार मान के चलिए कि 40 से 42 लाख बच्चे इस एग्ज़ाम में बैठ सकते हैं, ठीक है। सो वेरी इंपॉर्टेंट है। फोर टाइम इसका एग्ज़ाम होगा, यानी दो दिन दो टाइम एग्ज़ाम होगा। सो वेरी इंपॉर्टेंट है देखना किस टाइप के क्वेश्चन यहाँ पे आते हैं। ये मान के चलिए आपके आरओ से ये क्वेश्चन उठाए जाएंगे और यूपी पीसीएस से ये क्वेश्चन रिपीट किए जाएंगे, ठीक है, ये ध्यान में रखिएगा। सो काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि आपको 95 से 96 परसेंटाइल लाना है, तभी आप क्या है मेन एग्जाम में बैठ सकते हैं, ठीक है। अगर आपको मेन एग्जाम में बैठना है तो इतना परसेंटाइल आपको लाना अनिवार्य होगा। चलिए वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना प्यारे बच्चों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। थैंक यू, धन्यवाद।